नमस्कार, आज मेरे साथ हैं सुजानगड विधायक मनोस मेखफाल सर, सबसे पहले तो मैं आपको दिपावली की शुब कामनाई देना चाहूंगी आपको भी बहुत बहुत शुब कामनाई देता हूं और इस वर से प्रातना करता हूं कि इस दिपावली के बाद में पुना सुनहराद दोर वापिस आए क्योंकि पिछले डेट साल से कोरोना के वज़े से लोगों को काफी तकलिफ ही हैं, काफी परेशनया नहीं हुई है तो ये दिपावली फिर खुश्यान लेके आए आने वाले समय में यही सब से प्रातना करता हूं सर चुनाव के वक्त बहुत सारी घोशनया हुई थी, उनमें से कई पूरी हो चुकी है तो कुछ बाकी है तो आप क्या बताना चाहेंगे अपने इस छेतर के वासियों के लिए विकास के लिए क्या करना चाहेंगे देखे चुनाव से पहले चुनाव के बाद में भी कई वादे वी थी, उस वादों पर सरकार ने गोशना ही भी करी थी और लगबग उन गोशनाओं पे काम या तो सुरू हो चुका है या कंप्लीट वी हो चुका है बड़े कामों की बात करें जहां तक कॉलेज कन्या माविदेले की गोशना की थी जो इस शितर से सुरू हो चुका है एक बार एस्ताई भवन पीसीवी स्कुल में के चातरावास में सुरू हुआ है सडकों के जहां तक बात है सेर में करीब बारेक रोड का पेकेश्दा उसमें लगबग सडके बन चुकी है या कुछ ठेकेदार बना रहे हैं दिरे दिरे जिनके पास जादा है वो बना रहे हैं इसके अलावा बड़ी गोशनाओं में जहां तक बात है सिविल कोर्ट के विदासर की थी वो शुरू हो चुका है वहाँ पर नयादिश बैठने लगे हैं और वहाँ काम सुरू हो गाए कातर उपतेसल की एक बहुत बड़ी गोशना थी जो कातर उपतेसल का भी मानिये मुख्यम दिशने स्वेम सुभारम अभी चार-पांस दिन पहले किया था मिटिंग में और अब वहाँ नाइबतेसलिदार की पोस्टिंग हो चुकी है और वहाँ काम सुरू हो चुका है इसी तरह से एक बहुत बड़ा योजना थी सुजानगट साला सर की बीच मामागन की फोरलेन जो सड़क का काम था उसका टेंडर हो चुका है ठेकदार ने कुछ दिन पहले काम सुरू कर दी है सालर साइड से उसको काम सुरू किया है आप देख सकते हैं कि वहाँ अब पूरी चोड़ाए के साथ वो सड़क का काम चल रहा है और उमिद है कि जो तैसम है उससे पहले ही वो सड़क का निर्वान पूरा हो जाएगा इसी तरह से और भी बहुत से इसकुलें जिनको करमोनि से आ रहे हैं कल भी तीन नहीं स्कुलों को करमोनित किया गया है इसके अलावा होस्पिटल का जहां तक है सो से डेट सो वेड कर दिया गया है थोड़ी सी जगे की समश्य है जो आने वाले समय में सुधानी है कि उसकी कैसे विवस्ता करें उसमें हम कारी कर रहे हैं और लगा होके हैं और जल्दी वो टेंडर फाइनल होके और उसके डी प्यार बनके और उसके बाद में ये भी बहुत जल्दी काम सुरू होगा इसके लादा ग्रामिन चेतर की जो कम से कम तीस रड़के हैं जो या उन पर काम लगातार चल रहे हैं इसलिए जो गोशनाएं की गी हैं लगब पूरी होगी हैं सिरफ और बीज का काम है वो बड़ा काम है उसकी डी प्यार बढ़नी है जिसके टेंडर फाइनल भी हुए नहीं है वो लग चुके हैं जल्दी जिस पार्टी को डी प्यार का टेंडर होगा उसके बाद में वो काम सुरू होगा सर मास्तर भंवरला जी बहुत बड़ी हस्ती थे बहुत ही अच्छा उनका व्यक्तित्व था और दिपावली के वक्त वह भी बादार में जाते थे और शुबकामनाएं लोगों को देते थे तो आप क्या कहना चाहेंगे मास्तर जी के व्यक्तित्व के बारे में जी वो पिछले पचास साल से सुजानगड में रह रहे थे जब पहली पोस्टिंग जहुरी स्कुल में वही थी उसके बाद में करीब चमाली साल के उसके राजनितिक जहुन में लगातार जोड़ों से जुड़े रहे हर त्योहार के में चाहीं होली दीवाली ईद हो लोगो हमारे घर में वह पहली दीवाली है उनके निधन के बाद में वैसे तो कोई त्यार का ज्यादा उस्सा है नहीं और और भी थोड़ा शोक है घर में और भी डेथ हवी हुई है पर फिर भी लोगों को मेरी तरफ से बहुत बहुत शिवकाम नहीं इस दीवाली के पाउन पर कि क्योंकि पिछली बार जो दिपावली और होली जो निकली है हर घर में तकलीफ हुई है क्योंकि कोरोला के वज़े से लोगडाउन के वज़े से लोगों को भी तकलीफ हुई है वेक्तिकत छेतियां भी बहुत हुई है क्योंकि बहुत रास्दियां हुई है बहुत लोग बिमार हुए और साथ ही व्यापारिक देखें तो वो भी बहुत नुकसान हुआ है पिछली दिपावली में लोगडाउन के लिए थोड़ी सी धील दी थी और उसके बाद में वो लोग जबरदस फेला वापिस वा था होली पर भी थोड़ी छूट दी थी तो होल एंड फैपी दिपावली तो फ्रेंड्स यह का हमारा खास वीडियो फुजानगड विधायक मरोज मेगधाल के साथ एक बार आप सभी को दिपावली की हार्दिक शुट कामना है जल ही मिल रहे हूं आपसे एक खास वीडियो के साथ नमस्कार